नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज बनाएंगे बिना दूध और बिना मिल्क पाउडर का एकदम मलाईदार दही। ये खाने में बहुत बहुत टेस्टी बनता है और एकदम मलाईदार गाढ़ा दही बनके रेडी होता है। तो ये रेसिपी को आप लोग लास्ट तक देखिए, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और ये जो दही है बहुत ही हेल्दी दही है। आज इस दही के साथ और एक भी रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं कुछ almond badam ले लिया हूँ। इधर 300 ग्राम almond badam है, एक कच्चा वाला बादाम है, कोई ड्राई रोस्ट किया हुआ या मसालादार नहीं है। इसको मैं अच्छे से पानी से धो के चार से पाँच घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। उसके बाद इस बादाम को हाथ से ऐसा प्रेस करने से देखिएगा इसका जो छिलका है वो इजीली बाहर निकल के आ जाता है। तो इसी हिसाब से जितना भी बादाम था मैं बादाम का छिलका को अच्छे से निकाल दिया और इसको देखिएगा एकदम अच्छे से प्रेस करने से निकाल आता है। तो देखिए मेरा जितना सारा बादाम था अच्छे से मैं छिलका निकाल दिया। उसके बाद एक मिक्सी का जार ले लिया। जार के अंदर आधा जो बादाम था उसको डाल के थोड़ा सा पानी दे के मैं इसको चला लूँगी। तो देखिए बादाम जो है एकदम स्मूथ पीसना चाहिए। तो देखिए मेरा जो बादाम है अच्छे से पीस चुका है। उसके बाद मैं एक स्पून से जो मिक्सर ग्राइंडर का जार था उसी से निकाल रही हूँ। सेकेंड टाइम बादाम को जब पीसा मैंने थोड़ा ज़्यादा पानी दे के पीसा तो इजीली निकल गया। और जो जार में एक्स्ट्रा वाला बादाम रह गया था उसके अंदर थोड़ा सा पानी दे के उसका घोल भी इस मिश्रण के अंदर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। उसके बाद मैं और एक बर्तन ले लिया, उसके ऊपर दे दिया सूती का एकदम साफ कपड़ा और ये जो दूध को बादाम वाला दूध को बना के रखे थे इस दूध को इस कपड़ा के अंदर डाल के इसको अच्छे से छान लेंगे। तो जितना सारा ये दूध बना था ये करीबन 700 ग्राम के करीब ये मेरा दूध बना था। और देखिए एकदम गाढ़ा सा दूध बन के रेडी हो जाता है इस बादाम से। और इस बादाम से हम आज दो रेसिपी बनाएंगे। तो पहले हम दही बनाएंगे, उसके बाद लड्डू भी बनाएंगे इसके साथ। तो देखिए इसको अच्छे से ऐसा निचोड़ के इसके अंदर जितना भी दूध था बादाम का वो हम निकाल लेंगे। तो एकदम स्मूथ सा गाढ़ा सा दूध निकल के आता है। और ये इससे जो देखिए दूध निकलने के बाद ये जो बादाम का पाउडर था वो भी अच्छे से बढ़िया निकल के आया है। इसी से आज हम और एक रेसिपी बनाएंगे। तो पहले क्या किया है देखिए इसको अच्छे से ऐसा हाथ से गुड़ा करके इसको अलग रख दिया और दूसरे तरफ मैं गैस ओवन में एक कढ़ाई बिठा दिया। उसके अंदर जो बादाम का दूध था उस दूध को डाल के इसको अच्छे से बॉईल करेंगे। देखिए इस दूध को देख के पता ही नहीं चलेगा किसी को ये बादाम दूध है, एकदम गाढ़ा वाला दूध निकल के आता है। और इससे जो दही बनता है दोस्तों एकदम मलाईदार दही बनता है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी भी है। तो इसी टाइम पे इसके अंदर दे दिया वन टीस्पून छोटे इलायची का दाना। आप लोग चाहे तो छोटे इलायची का पाउडर भी दे सकते हैं। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और देखिए दूध में उबाल आना स्टार्ट हो चुका है। इसी टाइम पे मैंने दे दिया 250 ml चीनी। तो आप लोग जैसा मीठा पसंद करते हैं उसी हिसाब से चीनी दीजिए। अगर ज़्यादा मीठा वाला दही पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा दीजिए, कम पसंद करते हैं तो कम दीजिए। मैं आज थोड़ा ज़्यादा चीनी दिया इसलिए कि मैं आज मीठा वाला दही बना रही हूँ उसीलिए। तो देखिए दूध अच्छे से उबाल लिया और इसके बाद इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दिया। दूसरी तरफ बादाम का जो पाउडर था उसके अंदर मैं डाल दिया गुड़। तो गुड़ से ही आज लड्डू बनाएंगे। आप लोग चाहे तो चीनी से भी बना सकते हैं, मगर गुड़ बहुत हेल्दी होता है और ये बादाम भी बहुत हेल्दी है, तो गुड़ से ही बनाएंगे। और इसके अंदर डाल दिए वन टीस्पून के करीब छोटी इलायची का दाना। सारे Ingredients को अच्छे से स्पून से मिक्स कर दे रहे हैं। तो इससे क्या होता है, जो अच्छे से गुड़ के साथ ये बादाम को मिक्स कर देने से ये अच्छा घुल मिल जाता है। और दूसरे तरफ इधर क्या किया, गैस ओवन में एक नॉन स्टिक का पैन बिठा दिया और इस मिश्रण को इसके अंदर डाल दिया। पहले इसको एकदम लो फ्लेम में चलाना है। तो देखिएगा धीरे धीरे चलाते चलाते ये जो बादाम का कलर है वो धीरे धीरे चेंज होता जाएगा और गुड़ भी जो है वो मेल्टेड होता जाएगा। तो ये गुड़ के साथ ये बादाम अच्छे से मिक्स्ड होता जाएगा और एकदम मॉइस्ट हो जाएगा। तो देखिए मेरा अच्छे से पकना स्टार्ट हो चुका है। इसको पकाने में 15 से 20 मिनट तक टाइम लगता है। तो मेरा अच्छे से जो बादाम और गुड़ का जो मिश्रण है बनके रेडी हो चुका है। और इसको देखिए थोड़ा हल्का ठंडा होने के लिए रख देंगे। और दूसरे तरफ मैं ले लिया थोड़ा सा सफ़ेद वाला तिल। तो ये जो मिश्रण था ये देखिए थोड़ा सा गर्म है, इसी टाइम पे हाथ में लेके लड्डू का शेप दे देंगे। आप लोग जैसा शेप देना चाहते हैं, अगर बड़ा साइज़ का देना चाहते हैं तो बड़ा बना सकते हैं, छोटा देना चाहते हैं तो छोटा बना सकते हैं। उसके बाद ये जो तिल है, तिल के अंदर अच्छे से कोट कर देंगे। तो देखिए मेरा एक लड्डू बनके रेडी हो गया। तो एक बादाम से दो रेसिपी आज बनेगा। और ये जो लड्डू होता है इतना टेस्टी बनता है दोस्तों, आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा। मतलब आप लोग जब खाएंगे कि इससे आप लोग दूध निकाल लिए हैं, एकदम परफेक्ट वाला जो लड्डू होता है टेस्ट का वैसा ही बन के रेडी हो जाता है और बहुत ही सॉफ्ट होता है खाने में। तो देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ कितना मॉइस्ट है देखिए। और दूसरे तरफ देखिए इधर जो दूध था वो दूध पहले से ठंडा हो चुका है और बहुत ज़्यादा भी ठंडा नहीं। इसके बाद क्या करेंगे, इस दूध को थोड़ा दही बनाने के लिए हाथ में देखे देख लेंगे, मतलब हाथ में सही ऐसा गर्म रहना चाहिए उस दूध को। तो देखिए दूध जो है एकदम गाढ़ा हो चुका है। और दूसरी तरफ मैं दही ले लिया हूँ, एक छन्नी में रख दिया। इस दही के अंदर पानी नहीं रहना चाहिए। और आप लोग जो दही है, ये दही मिठाई का दुकान में जो दही मिलता है उसी दही से ही ये दही बनाइए। इससे क्या होता है, दही जो होता है बहुत अच्छा होता है। पैकेट वाला दही से उतना अच्छा दही नहीं जमता है। तो इसीलिए देखिए इस दही को अच्छे से फेंट के इस मिश्रण के अंदर, मतलब बादाम दूध के अंदर अच्छे से मिक्स्ड कर देंगे। इसको अच्छे से फेंटना चाहे तो आप चाह कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही आप लोग थोड़ा सा दे दीजिएगा तो भी उसमें भी अच्छे से दही बन जाएगा। तो देखिए मिश्रण को अच्छे से मैं एकदम गोल लिया हूँ। उसके बाद एक मिट्टी का हंडी ले लिया, जैसे मिठाई की दुकान में दही मिलता है ठीक वैसा ही बनाएंगे। और दूध देखिए कितना गाढ़ा है, इससे बहुत ही अच्छा जो दही बनता है एकदम रबड़ी वाला मलाईदार दही बन के रेडी होता है। और इस मिट्टी का हंडी के अंदर पूरा जो मिश्रण था बादाम का पूरा इसके अंदर डाल दिया और ऊपर से थोड़ा जो आ, मेरे पास जो दही था वो रह गया था उसको चारों तरफ से इसको दे के एक एल्युमिनियम का फॉइल ले लिया। फॉइल से अच्छे से चारों तरफ से इसको फोल्ड करके बांध देंगे। तो देखिए मैं हाथों से अच्छे से इसको अच्छे से चारों तरफ से लगा दे रही हूँ और उसके बाद एक रबर बैंड दे के भी इसको अटक दे रही हूँ। तो देखिए मेरा अच्छे से इसको मिश्रण को अच्छे से मैं सेट कर दिया। उसके बाद एक क्या किया, एक टावल ले लिया। इस टावल के ऊपर इस दही को जमाना है। तो इसको जब जमाएंगे इसको हिलाना नहीं है और इसको एकदम अच्छे से चारों तरफ से इस टावल के अंदर फोल्ड कर देंगे। अभी तो सर्दी का टाइम है, मतलब ठंडे का मौसम है अभी, तो उसीलिए इस दही जमाने में 12 से 13 घंटा टाइम लगता है। और हम लोग ट्रेडिशनल हिसाब से दही बनाएंगे उसीलिए इसी हिसाब से बना रहे हैं। तो देखिए 13 घंटा बाद मेरा जो दही वो कैसा बना है आप लोगों को दिखाती हूँ। तो देखिए मैं खोल रही हूँ एल्युमिनियम फॉइल, देखिए कितना अच्छे से बढ़िया दही बनके रेडी हो चुका है। एकदम ऊपर से देखिए मलाईदार दही बना है, एकदम ठीक दही। तो एकदम देखिए ऊपर में मार्केट में जैसा दही मिलता है ठीक वैसा ही, किसी को पता ही नहीं चलेगा ये बादाम से बना है। और ये बादाम वाला दही जो होता है दोस्तों इतना टेस्टी होता है, आप लोग एक बार खा के ज़रूर देखिए। तो देखिए ऊपर से पूरा मलाईदार ठीक दही बनके रेडी हो चुका है। आप लोग घर में ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आप लोगों को कैसा लगा। अगर अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत बहुत शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे एक नया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।